हाय, हेलो, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. ये वीडियो है ना मैं सहरी से शुरू करी हूँ। ये सवेरे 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 सहरी को उठी और मैंने ऑन कर दिया chicken gravy. Actually chicken gravy बनाया था मैंने, बहुत कम बची हुई थी तो उसे बरकत करने के लिए थोड़ा से ना एक तीन एक को मैंने बॉईल करके वो ग्रेवी में डाल दी, क्योंकि थोड़ा सा है ना मैं ख़ास कर है ना रोटी कम लेती हूँ और साइड डिश थोड़ा ज़्यादा लेती हूँ। और मेरी बेटी के लिए दो शामी कबाब बना दिए क्योंकि वो राइस ही खाती है, रोटी नहीं लेती है। मेरे हस्बैंड को है ना कुछ चीज़ों से भी लेना देना नहीं होता है, उनको सिर्फ ग्रेवी चाहिए और उनको रोटी चाहिए बस। तो वो, वो सहरी हो गई थी। सवेरे मैं उठ के मैं देखूँ तो है ना मैंने केक ही बना के मैंने क्रम कोटिंग करके मैं फ्रिज में रख के मैं सो गई थी। सवेरे उठ के देखूँ तो उसके ऊपर कुछ तो बॉक्स गिर के पूरे का पूरा है ना <coughs> उसका यही ख़राब हुआ हुआ था, पूरा शेप ही ख़राब हुआ हुआ था। तो देख के मैं तो डर गई। अच्छा हुआ कि मैंने पूरा फिनिश केक नहीं था, या अगर फिनिश केक होता तो सोचो मेरी क्या हालत होती। मोस्टली मैं कस्टमर जब है ना एवरी अर्ली मॉर्निंग केक मांगते हैं ना, तो मैं रात को फिनिश पूरे का पूरा कंप्लीट करके फ्रिज में रख के मैं सो के सवेरे उठ के जस्ट मैं बॉक्स में पैक करके मैं देती हूँ। वैसे सिचुएशन में अगर अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो गया तो है ना मेरी तो हालत ख़राब हो जाएगी। तो वही सोच रही थी मैं, चलो ये तो कुछ नहीं हुआ था। सवेरे उठ के है ना बस मैं केक को सही किया। एक्चुअली ये तैयारी हमारी है ना ईद के बाज़ार की चल रही है। मैंने एक stall मैंने बुक किया हुआ था, मेरा मेरे लिए एक टेबल बुक किया हुआ था जस्ट अच्छा लग रहा था मुझे कुछ करूँ डिफरेंट सा। और दूसरा ये भी था कि थोड़ा और भी है ना मेरा ये पता चलेगा कि मैं बेक कर रही हूँ और मेरा टेस्ट भी लोग है ना और ज़्यादा लोग देखेंगे और जानेंगे मेरे बारे में, मेरे काम के बारे में। तो इसीलिए मैंने क्या किया कि है ना मैंगो केक बनाया था, सोच रही थी कि मैंगो आइसिंग कर देंगे ऊपर और उसके ऊपर मैंगो पीसेस रख देंगे छोटे छोटे से फ्रूट के। लेकिन बाद में मैंने थोड़ा सा मेरा माइंड चेंज हो गया था, तो मैंने ये पूरी की पूरी तैयारी कर ली थी। मैंने केक पॉप्स भी बना लिए। ये पूरा है ना एक दिन पहले जो वीडियो टूट केक टूटा था ना उसी दिन मैंने सारे का सारा कर लिया था। ये नेक्स्ट डे की वीडियो है, हम लोग पूरे रेडी हो गए थे। साथ ही साथ केक्स के साथ है ना हस्बैंड ने बहुत अच्छी सी बिरयानी बनाई थी, वो भी सोचा कि हमारे stall में वो बिरयानी भी रख लेते हैं। थोड़े से बिरयानी के डब्बे बना लिए। और ये है ना रेड वेलवेट केक था, बहुत ही अमेजिंग, बहुत ही टेस्टी बना हुआ था ये। तो मैं सोची कि थोड़ा डिफरेंट चीज़ें रखें, डिफरेंट कलर कॉम्बिनेशंस रखें। एक तो केक पॉप्स तो बहुत पॉप आउट होते हैं क्योंकि उसमें मल्टीपल कलर बहुत अट्रैक्टिव थे। और दूसरा मैंने चॉकलेट केक बना दिया था, फोर चॉकलेट केक, मतलब वो मतलब थ्री जैसे होते हैं वैसे बहुत हैवी वाला चॉकलेट था। तो मतलब डार्क चॉकलेट नहीं था, चॉकलेट का ज़्यादा टेस्ट था इसमें, बहुत ही सॉफ्ट और ये था। दूसरा है ना पाइनएप्पल केक, क्योंकि बहुत सारे इंडियंस को पाइनएप्पल केक बहुत पसंद आता है। जब भी मैं डिलीवर करती हूँ, देती हूँ, बनाती हूँ तो बहुत लोगों को पसंद आता है। और आजकल मेरा फेवरेट मैंगो केक और रसमलाई केक बना हुआ है। लेकिन रसमलाई केक मैं नहीं बना पाई क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी बहुत केक के ऑर्डर आए हुए थे, तो मुझे ये स्टॉल के लिए बनाना तो मेरे लिए बहुत मुश्किल था। तो मैं सोची कि ऐसे कुछ भी करके थोड़ा बहुत तो कर दूँ, मैं बहुत ज़्यादा ना करूँ, थोड़ा बहुत, क्योंकि बुक किया है तो जाके कुछ ना कुछ रखो, ऐसा खाली छोड़ना तो अच्छा नहीं रहेगा। हस्बैंड तो बोल रहे थे कि छोड़ो केक का, छोड़ रहने दो, मैं सिर्फ बिरयानी रख देता हूँ स्टॉल में। लेकिन मुझे लगा कि नहीं, अच्छा नहीं लगेगा, मैं थोड़ा बहुत एफर्ट है ना एक्स्ट्रा मारती हूँ और मैं ज़्यादा नहीं करूँगी, बहुत थोड़ा सा ही रखूँगी, थोड़े वैरायटी करके मैं रख देती हूँ। तो ठीक है करके बोला। तो वही हमको समझ में नहीं आ रहा था कि क्योंकि this is our first experience है, तो मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा था मैं कितना इसका चार्जेस रखूँ छोटे छोटे केक्स का। और ये है मेरे फ्रेंड का स्टॉल, ये जो उनकी बेटी है, ये मेरे बेटे के ना क्लासमेट है, तो बहुत अच्छी सी प्यारी सी क्यूट सी बच्ची है वो। तो तो वो भी खड़ी हुई थी, तो मैंने थोड़ा सा फेस काट दिया क्योंकि मुझे नहीं लगा कि है ना बच्चों का फेस है ना इतना ऐसे लाना वीडियो में अच्छा रहेगा। तो बस शुरू ही हुआ था तो अल्हम्दुलिल्लाह से है ना बहुत सारे केक है ना सेल आउट होने लगे, बहुत फास्ट से मैंगो केक चले गया और लोग आ के पूछ रहे हैं मैंगो केक, मैंगो केक पूछ रहे हैं। हमने देखा था, हम सोचे कि थोड़ी देर में आएंगे, ख़त्म हो गया क्या, हर कोई आके पूछ रहा था। मैंगो केक का डिमांड थोड़ा अच्छा ज़्यादा था। स्टार्टिंग में लग रहा था कि मुझे पाइनएप्पल केक तो नहीं जाएगा। तो अच्छा ये ये दिखा रही हूँ ना मैं, ये मेरे फ्रेंड का स्टॉल है। इसमें इतने ऑसम, इतने प्यारे से ज्वेलरी थे, मुझे तो मन कर रहा था कि ये भी ले लूँ, वो भी ले लूँ, लेकिन मैं हिजाब करती हूँ तो मुझे लगा कि है ना मेरे लिए सब कुछ बेकार है। ऐसे ही मैंने ले लेके बहुत सारे घर में रखे हुए हैं, लेकिन पहनने का कभी नहीं मौका मिलता है। तो इसीलिए मैं ना अपने मन को है ना मतलब मजबूत करके मैं ली नहीं। मुझे ना कुछ चीज़ें तो मुझे बहुत पसंद आई, लेकिन उनको समझ में आ गया कि मुझे पसंद आ रहा है, तो इसीलिए उन्होंने ज़बरदस्ती से है ना मुझे दे दिया, मुझे मेरे हाथ में थमा दिया। मैं बहुत बोल रही थी मुझे नहीं, तो मैं फिर कभी वीडियो में बताऊंगी। बहुत क्यूट सा सेट है वो। और मेरी बेटी ने भी एक छोटा सा सेट ख़रीदा, वो भी बहुत प्यारा सा है। उनकी ज्वेलरीज तो देखने के लायक थे, बहुत औसम थे। और ये दूसरों के स्टॉल्स भी बता रही हूँ, लोगों ने भी केक पॉप्स रखे हुए थे और बकलावा वगैरह, चीज़ केक, मूस वगैरह रखे हुए थे। और ये स्टॉल है ना मेरे बेटे के अरबिक टीचर का स्टॉल है, तो वो पूरे है ना हिजाब के पिन्स, ब्रेसलेट्स, छोटे छोटे चीज़ें रखे हुई थी उन्होंने, जैसे हिजाब के पिन्स टोप के रखने के लिए पाउचेस थे और थोड़े हिजाब थे, पिन्स थे, मतलब जानी नमाज थे। और ये भी उन्हीं का स्टॉल था, उन्होंने दो स्टॉल्स खरीदे थे। उन्होंने बहुत सारे रकम के ना बिस्किट्स और बकलावास बनाए हुए थे और ऑर्गेनिक मेहंदी रखा हुआ था उन्होंने।
बहुत अच्छे से ख़ून ये है ना कुरान के है ना की चेन्स भी थे, मेरी बेटी ने भी ख़रीदा वो की चेन्स और मैंने थोड़ा हिजाब के पिन्स ख़रीदे थे। और ये stall में जो उन्होंने कुकीज़ रखे थे और बकलावा रखा था ना, ये बहुत एक्सपेंसिव रखा था उन्होंने। सिंपल से कुकीज़ थे जो वो ब्राउन कलर दिख रहा है ना, सिर्फ कोको कुकीज़ थे वो। जैसे बटर बटर बिस्किट्स मिलते हैं इंडिया में, वैसे ही थे वो, कोको का फ्लेवर दिया हुआ था। वो है ना उन्होंने है ना एंडिंग में उन्होंने सेल किया था वो चीज़। थोड़ा मुझे महंगा लग रहा था क्योंकि उनके बिक नहीं रहे थे, ऐसे ही थे, तो सबने थोड़ा कुछ कुछ ख़रीदा था। और यहाँ पे जो कपड़ों का stall लगा हुआ था, इसमें तो कपड़े मुझे बहुत अच्छे, क्योंकि मेरी वीक पॉइंट है मैक्सीज़, मुझे मैक्सीज़ बहुत पसंद है। घर में भी मैं मैक्सीज़ ही पहन के रखती हूँ और बाहर भी मोस्टली मैक्सी पहनती हूँ। आपने इसमें भी देखा होगा मेरा ब्लर किया हुआ मेरून कलर मैं पहन के मेरे stall में खड़ी हुई थी, वो मैं ही हूँ। और देखो उसमें भी मैंने मैक्सी ही पहनी हुई है। और बस इतने से है ना ख़त्म हो गया, पूरा पैकिंग चल रही है सबकी, सबका वाइंड अप चल रहा है। तो मैं कपड़े जाके मुझे देखने का मौका नहीं मिला, सोच ही रही थी जाके देखूँ, लेकिन मौका नहीं मिला। बच्चों ने कुछ है ना केक पॉप्स अपने लिए उठा के रख लिया था। तो उसके बाद आ, वो होने के बाद ये मैं वीडियो है ना इसका मेरे इफ्तियारी की तैयारी का वीडियो मैं दिखा रही हूँ। तो इफ्तियारी के लिए मैं है ना है ना गंजी बनाती हूँ। गंजी साउथ इंडियन डिश होती है, Ramadan में everyday हम लोग यही पीते हैं, गंजी ही पीते हैं। ये एक टाइप ऑफ खिचड़ी मान के चलो। ये साउथ में है ना, चेन्नई से हूँ मैं। चेन्नई में क्या होता है कि है ना हर एक मस्जिद में मिलेगा आपको ये, कोई सी भी मस्जिद, छोटी सी छोटी या बड़ी सी बड़ी मस्जिद में भी चल जाओ, आपको गंजी मिलेगी मिलेगी, कोई भूखा नहीं जाएगा। हर एक घर को भी ये लोग देते हैं, मतलब बाहर बहुत बड़ा देख चढ़ता है और मस्जिदों के बाहर है ना ये डिस्ट्रीब्यूट भी करते हैं। जो भी घर में लोग है ना लेडीज़ रहते हैं, उनके बच्चे आके लेके जाते हैं और कोई कंट्रीब्यूट करता है मंथली पैसे को देते हैं गंजी के लिए, तो उनके घर भी पहुंचा देते हैं वो बहुत बड़ी क्वांटिटी में। तो वो उस, हम लोगों का आदत है वो पीने की, बहुत लाइट महसूस होता है वो खाने से, इसीलिए इसका मसाला मैं बना के रखती हूँ पूरा गंजी का मसाला। ये मैंने बताया हुआ होगा मेरे प्रीवियस ब्लॉग्स में, Ramadan प्रिपरेशन में मैंने बहुत बड़ा क्वांटिटी में बना के रखा हुआ था। तो बस ये चावल और चावल को थोड़ा सा पीस के कुरकुरा करके उसमें है ना दाल, मूंग की दाल भी थोड़ा डाल के कुरकुरा पीस के मैंने बॉक्स में डाल के रख लिया था पहले से ही। उसको मैंने वॉश कर लिया और ये जो मसाला बनाया हुआ है इसके मैंने दो स्कूप उठाए। मैं कभी दो उठाती हूँ, कभी तीन उठाती हूँ, कभी ज़्यादा क्वांटिटी में हो तो चार भी उठाती हूँ, लेकिन दो दो स्कूप सफिशिएंट होता है। ये देखो खीमा मैंने थोड़ा सा हैंडली है ना, हैंड से थोड़ा रफली चॉप खीमा डाला है थोड़ा, ताकि मुंह में बाइट्स आए। यही मैंने दाल और चावल है ना पीस के रखा था, तो इसको मैंने अच्छे से दो से तीन बार वॉश कर लिया। करने के बाद इस मसाले को थोड़ा सा गर्म करके मैंने थोड़ा सा ये किया, करने की ज़रूरत नहीं है गर्म, मैं बस मैं कर ली और थोड़ा सा उसे ऊपर से सॉर्ट कर ली। ऐसा करने की। अगर टाइम ना हो तो मैं बस ऐसे ही पानी भी डाल के कुकर में लगा देती हूँ सीटी, दो से तीन सीटी लगा देती हूँ तो अच्छा खासा क्वांटिटी में बन जाता है और बहुत लाइट और बहुत अच्छा लगता है, टेस्टी लगता है। इसके साथ जो कॉम्बिनेशन जाता है वो ऑफ कोर्स हेल्दी चीज़ें नहीं होती है, जैसे वड़ा है, समोसे है, पकौड़े हैं, कबाब है, इसके साथ ये चीज़ें चल दाल चलते हैं। वो नहीं होता, कम से कम ये तो है ना हेल्थी होता है। थोड़ा कुकर मेरा मेसी दिख रहा होगा एक्चुअली इससे पहले मैंने है ना सहरी के लिए मैंने ये बनाए थे, राजमा बनाया हुआ था और बहुत टाइम कम था मेरे पास तो कुकर है ना बहुत मतलब गर्म था, तो इसीलिए मैंने है ना मुझे वॉश करने का नहीं लगा तो मुझे सही चलो इसी में है ना मैं ये गंजी बना देती हूँ करके मैंने गंजी बना दिया। वो राजमा जो मैंने बनाया था वो मैं एंड वीडियो में मैं क्लिप में शेयर करूँगी क्योंकि मुझे बीच बीच में मुझे डिस्टर्ब नहीं करना था। ये ये है ना जो सहरी का और इफ्तियारी का प्रिपरेशन दो भी मिक्स नहीं करना था, इसीलिए मैंने वो क्लिप बाद में लगा लिया। तो अब ये है ना मैं ये मसाला वड़ा बना रही हूँ और इसके लिए मैं है ना ऑनियन काट रही हूँ। एक्चुअली ऑनियन मैं मोस्टली है ना बड़े बड़े ऑनियन प्रेफर करती हूँ। इस बार मुझे बड़े ऑनियन नहीं मिले, मुझे छोटे ऑनियन मिले तो वही मैं लेके आ गई। और वो मुझे लगता है कि छिलना मेरे लिए बहुत बड़ा काम लगता है छोटे ऑनियंस को एक एक पकड़ के। एक्चुअली मेरा क्वांटिटी अच्छा खासा क्वांटिटी बनते हैं ऑनियन, बहुत सारा मेरा यूज़ होता है रमज़ान में, इसीलिए रमज़ान में मोस्टली मैं बड़े ऑनियन ही लेती हूँ, मैं कभी छोटे ऑनियन लेती नहीं हूँ। तो ये मैं दिखा रही हूँ, ये है ना चने का आटा, चने की दाल मैंने दो घंटे तक भिगो दिए थे और उसको रफली पीस लिया था। मतलब रफली मतलब आधा क्वांटिटी बराबर फिफ्टी परसेंट मैंने चॉपर में मार लिया था और फिफ्टी परसेंट में मैंने मिक्सर में मार के ब्लेंड करके रख लिया। दो तीन टाइम का मैं मिक्सी में पीस के रख लेती हूँ। और उससे पहले जो बताया था मैंने वो है ना माश की दाल है। माश की दाल मतलब हम लोग माश की दाल बोलते हैं, आप क्या नॉर्थ में क्या बोलते हैं उसे, मैं कभी बताऊंगी। सफ़ेद दाल जो होती है, तो उड़द दाल शायद मेरे ख़्याल से, तो वो दाल है, वो भी मैंने भिगो के वो भी पीस के रख लिया था। मैंने है ना पानी बहुत कम यूज़ किया था। और वो दाल को अगर हाथ से फेंट लो तो बहुत क्रिस्पी वड़ास बनते हैं, मतलब पकौड़ा बोल लो, वड़ा बोलो, हम लोग वड़ा बोलते हैं उसे, बहुत क्रिस्पी बनते हैं। अगर आपके पास फेंटने का टाइम नहीं है तो थोड़ा सा पिंच ऑफ सोडा डाल दो तो भी अच्छे से बनते हैं। लेकिन मैं ना फेंटती हूँ ना मैं ना सोडा डालती हूँ, क्योंकि वो डालने से अच्छे क्रिस्पी तो बनते हैं लेकिन ऑयल भी बहुत ऑब्जॉर्व करते हैं। तो हम लोगों को है ना बहुत एसिडिटी का प्रॉब्लम है, तो रमज़ान में तो और ज़्यादा हो जाता है मुझे और मेरे हस्बैंड को, इसीलिए मैं है ना बस कुछ भी फेंटे बगैर मैं करती हूँ। थोड़ा क्रिस्पी कम लगता है लेकिन टेस्ट तो अच्छा ही रहता है।
और ये सीज़र मैं दिखा रही हूँ, मे बी मैंने पहले भी दिखाया होगा ये सीज़र। तो ये सीज़र मेरी बहुत ऑल टाइम फेवरेट है कि ये जब भी मुझे सिलेंट्रो काटना होता है, धनिया पत्ती काटना मतलब धनिया का पत्ती, मिंट ऐसा कुछ काटना होता है तो इसी से काटती हूँ। कई लोग मैंने देखा है कि है ना चिलीज़ भी काटते हैं। एक्चुअली चिलीज़ हम लोग है ना बहुत कम यूज़ करते हैं, एक तो दूसरा हम लोग इतना मैं फ़ाइन चॉप करती हूँ कि है ना वो कभी गलती से भी मुँह में ना आए। इससे मैं चॉप करूँ तो इतना फ़ाइन चॉप नहीं होगा, थोड़ा सा बाइट पता चलेगा। तो इसीलिए मैं है ना चिल्ली कभी नहीं काटती हूँ। मैं बस मुझे करी पत्ता मुझे इतना फेवरेट है, मैं भर भर के डालती हूँ। जब मैं यूएस में थी पहले यूएस में ही मेरा ऑलमोस्ट है ना बहुत अरसा हमारा वहीं पे गया था। वहाँ पे मैं तरस गई थी ये है ना करी पत्ता लेने की, डालने के लिए, क्योंकि वहाँ पे इतना महँगा होता था, दो तीन लीव्स के ये आते थे, वो भी दो तीन डॉलर होते थे। और मेरा एक ये वड़ा के लिए भी मेरा सफिशिएंट नहीं होता था वो एक पैक लूँ तो। तो मुझे इतना मुझे ये लगता था कि मैं है ना सुखा के मैं वो करी पत्ता यूज़ करती थी, सुखा के तो टोटल वेस्ट है करी पत्ता यूज़ करना, क्योंकि उसमें कुछ ना फ्रेगरेंस रहता है ना कुछ रहता है, बहुत माइल्ड सा इफेक्ट देता है वो। तो मैं अब यहाँ पे Canada आने के बाद मैं इतना ज़्यादा करी पत्ता यूज़ करती हूँ कि पूछो ही नहीं, क्योंकि मुझे इतना ज़्यादा पसंद है फ्लेवर इसका। अगर चिकन में डाल देते हैं, कोई चटनियों में डाल देते हैं, और वड़ा में तो ये सुपर हिट होता है ये करी पत्ता डाल दो तो। इसके साथ मैंने है ना ऑनियन चॉप करके मैंने डाल लिया, उसमें है ना चिलीज है ना वो अच्छे से फाइनली चॉप करके डाल ली और उसमें मैंने करी पत्ता भी डाल लिया और थोड़ा सा सिलेंट्रो डालो तो भी अच्छा रहता है। मेरे पास है ना नहीं था, धनिया की पत्ती नहीं था मेरे पास, तो बस मैंने इतने से ही कर लिया। मैंने ये अच्छा खासा मतलब double almost double the quantity मैंने ऑनियन डाल दिए थे और उसके ऊपर से थोड़ा सा चिल्ली पाउडर और थोड़ा सा मैंने हल्दी पाउडर और थोड़ा सा सॉल्ट मैंने ये डाल दिया। डाल के थोड़ा सा आप लाइट से गरम मसाला डालो तो भी अच्छा रहता है। मैंने मेरे ख्याल से डाला नहीं है शायद इसमें, लेकिन मोस्टली डालती हूँ। तो वो मैंने डाल के उसके बाद ये है ना वड़ा में बस हा, हाथ से ही ना थोड़ा ऐसे रफली, इसमें बहुत शेप नहीं देना चाहिए क्योंकि बहुत शेप दो तो उतने क्रिस्पी करारे अच्छे उतने उतना टेस्टी नहीं बनते हैं। जस्ट रफली आप प्रेस करो और डाल दो तो भी टेस्ट में है ना बहुत अच्छा इफेक्ट देता है ये। तो ये यहाँ पे मैं वड़े बना रही हूँ। तो ये ऑलमोस्ट है ना मेरा everyday ही बनता है। ऑलमोस्ट everyday नहीं बोलूँगी, हफ्ते में तीन दिन तो ये वड़ा बनता है। बाकी टाइम पे मैं कभी कटलेट कर देती हूँ, कभी समोसे कर देती हूँ, स्प्रिंग रोल्स कर देती हूँ, जो भी मैंने पहले बनाए थे और फ्रीज़ करे हुए थे वो भी चीज़ें, वो सारे मैं एयर फ्रायर में करती हूँ, क्योंकि वो एयर फ्रायर में करने से कोई टेस्ट में फ़र्क नहीं आता। ऑयल में करो तो है ना ऑयल अंदर चल जाता है, थोड़ा ठीक से सील नहीं हुआ तो। इसीलिए मुझे है ना वो मैं है ना प्रेफर करती हूँ कि एयर फ्रायर में कर लूँ तो क्योंकि बहुत क्रिस्पी बहुत अच्छे से बनते हैं तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। ये भी वड़ा भी मैं है ना एयर फ्रायर में कर लेती थी मैं लास्ट ईयर, इस साल मैं थोड़ा सोची कि थोड़ा आलस कर दिया मैंने, सोची कि अब ये एयर फ्रायर अलग ये अलग क्या करूँ मैं, थोड़ा ऐसे ही कर लेती हूँ। अब ये जो ये उड़द दाल के वड़े हैं वो बना रही हूँ। ये है ना देखो मेरा कितना स्टिफ है, तो ऐसे हो तो उतने अच्छे क्रिस्पी नहीं बनते हैं। और थोड़ा आप फेंट लो हाथ से अच्छे से, विस्क से या नहीं तो कर लो तो बहुत अच्छे फ्लफ़ी ये वड़े बनते हैं। और इसमें है ना ऐसे यूजुअली इसमें ये चिल्ली पाउडर और हल्दी पाउडर डालते नहीं है इसमें। इसमें बस पेपर है ना रफली क्रश करके डालते हैं और ग्रीन चिल्ली और धनिया पत्ती डालते हैं। और ऑनियन भी है ना कुछ लोग डालते हैं, कुछ लोग बहुत कम डालते हैं, लेकिन मैं बहुत ऑनियन यूज़ करती हूँ। मुझे पता नहीं वो टेस्ट मुझे अच्छा लगता है उसका, थोड़ा सा जूसी इफ़ेक्ट मुझे अच्छा लगता है। तो बस वो अब वड़े की तैयारी हो रही है। वो जो मसाला वड़ा था, मतलब वो जो चना दाल का वड़ा को हम लोग मसाला वड़ा बोलते हैं, वो मसाला वड़ा तो बन गया था, वो साइड में रख दिया। अब ये मैं उड़द दाल के वड़े बना रही हूँ। उड़द दाल के वड़े को हम लोग बोलते हैं मधु वड़ा, तो वो बन रहा है। ये देखो ये थोड़ा ऑनियन मेरे ज़्यादा रहने से थोड़ा सा वो बाइंड थोड़ा मुश्किल से होता है, लेकिन टेस्ट में तो बहुत अच्छा लगता है, मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। क्योंकि सिर्फ आटा आटा मुझे वड़ा उतना अच्छा नहीं लगता जितना मुझे बीच में थोड़ा क्रंच आता है इसका ना, ऑनियन का, आ, इसका करी लीफ का थोड़ा फ्लेवरफुल रहता है तो मुझे अच्छा लगता है। यहाँ पे डेट्स रख लिया और ये चटनी अभी भी चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह से मेरी, जो मैंने स्टार्टिंग रमज़ान में जो बनाई थी ये चटनी। और यहाँ पे मैंने थोड़े फ्रूट्स काट के उसके ऊपर चाट मसाला छिड़क लिया और यहाँ पे थोड़ा सा सैलड मेरी बे है ना इसने बनाया था तो बहुत ही मज़ेदार सैलड था, वो भी साथ में रख लिया। बस अल्हम्दुलिल्लाह से इफ्तारी बहुत ही औसम, बहुत ही अच्छे से हो गई। बस हम लोगों को इतना लेट होती है हमारी, पौने आठ के करीब हमारी इफ्तारी होती है, तो इसके बाद हम कुछ नहीं खाते, बस यही पेट फुल हो जाता है। उसके बाद एक चाय ले लेते हैं और उसके बाद तरावे को निकलने बराबर रहता है, थोड़ा बहुत किचन वाइंड अप करो और तरावे को निकलो। और ये देखो ये क्लिप जो मैं बोल रही थी आपको, ये मैं बाद में डाल रही हूँ। यही एक्चुअली ये मैंने इफ्तारी के प्रिपरेशन से पहले किया था। ये मैंने है ना मेरी बेटी को बहुत पसंद है राजमा राइस, तो मैंने राजमा बना दिया उसके लिए और हम भी थोड़ा थोड़ा ले लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। अच्छे से बॉईल हो गया। अब मुझे इसे थोड़ा सा है ना मैश कर दूंगी ताकि ग्रेवी है ना थोड़ी अच्छी थिक कंसिस्टेंसी में हो जाए। तो उसके बाद मैं है ना पहले क्योंकि मैं कढ़ाई में डाल के ही ब्लेंडर चलाऊंगी, जो जो हैंड ब्लेंडर होता है, क्योंकि मुझे डर लगता है कि कहीं स्क्रैच ना आ जाए कुकर में। और दूसरा है ना थोड़ा मुझे अच्छा मुझे ये कुकर चाहिए भी था क्योंकि मुझे इसमें गंजी का भी काम करना था, तो थोड़ा गर्म था। मैंने जो बताया था ना स्टार्टिंग में कुकर गंदा लग रहा है, तो यही इसीलिए गंदा लग रहा था वो, क्योंकि है ना मैंने फ़ौरन ही मैंने है ना ये राजमा पलेटा, क्योंकि मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था, सहरी और इफ्तारी का टाइम काम दो भी मैं साइड बाय साइड कर रही थी। तो बस मैंने वो किया और वहाँ से है ना मैंने गंजी का भी काम शुरू कर लिया था। तो बस उसके बाद मैंने थोड़ा सा मैश भी कर लिया था इसे, और उससे पहले मैंने थोड़ा सा है ना इसमें है ना आमचूर पाउडर, थोड़ा सा है ना ये है ना काला नमक वो डाल दिया, और उसके ऊपर से थोड़ा सा कस्तूरी मेथी मैंने हाथ से अच्छे से रगड़ के वो भी डाल दिया। थोड़ा अच्छा टेस्टी फ्लेवर बन जाता है। मेरी बेटी को मेरे हाथ का भी बहुत पसंद है उसे, तो उसका ये अच्छा। तो हम लोग नमाज़ पढ़ रहे थे, तो ये मगरिब की, तो मेरा बेटा भी है ना पढ़ रहा था। तो उसके बाद हम लोग वहाँ से तराबे निकल गए। तो बस यहाँ देखो तो रास्ते में कुछ भी नहीं, बहुत है ना कम ट्रैफिक थी, बहुत हम अच्छा लग रहा था देखने में, इसीलिए वीडियो मैंने थोड़ा बहुत कैप्चर कर लिया। तो बस यहाँ पे है ना हमारा बहुत दूर नहीं है मस्जिद, बहुत करीब में ही है, लेकिन वॉकेबल नहीं है, कार में जाना होता है। तो बस मस्जिद ऑलमोस्ट पहुँच ही गए। बहुत बहुत चलो, बहुत दुआ में याद रखना आप लोग ज़रूर से हम, हम लोगों को, और प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना और वॉच करना और मुझे ऐसे ही मोटिवेट करना और भी वीडियोस बनाने के लिए, और कमेंट्स भी करना मत भूलना please. Thank you, okay, bye bye, अल्लाह हाफिज़, see you later in next video.